हाँ जी बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन रहेगा आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से, ठीक है। तो क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि आपके पास एक मेटलिक सरफेस है, इस मेटलिक सरफेस पे तीन कलर की लाइट फॉल कर रही है, ठीक है। तो अलग अलग लाइट है तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी भी अलग अलग होगी। हाँ बिल्कुल ठीक समझा आपने, ठीक है। अच्छा, जब ये फॉल कर रही हैं तो इस मेटल से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहे हैं। रेड कलर से रेड वाला इलेक्ट्रॉन दिखाया गया है, ग्रीन से ग्रीन वाला इलेक्ट्रॉन दिखाया गया है और ब्लू से ब्लू वाला इलेक्ट्रॉन दिखाया गया है। कलरफुल इलेक्ट्रॉन नहीं है, ये बस बताया गया कि किस फ्रीक्वेंसी से कौन सा इलेक्ट्रॉन निकला है, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है कि जब ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, चलेंगे तो चलेंगे। अगर हमने यहाँ पर एक नेगेटिव प्लेट लगाया, ठीक है, मतलब नेगेटिव पोटेंशियल लगाया, तो बताइए किस इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए आपको ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल निकाल लगाना पड़ेगा। इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है स्टॉपिंग पोटेंशियल किसका सबसे ज़्यादा नेगेटिव होगा। बस हो गया क्वेश्चन ख़त्म, ठीक है। अब बताओ, ठीक है, तो हम आंसर बता रहे हैं, आंसर हो जाएगा आपका ये वाला इलेक्ट्रॉन। कौन से वाला? ब्लू वाला इलेक्ट्रॉन। ऐसा क्यों? तो चलिए एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, आपको पता है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में होता क्या है। मान लीजिए कि एक लाइट फॉल कर रही है और इस, और इस लाइट की जो एनर्जी है ये सौ जूल है, ठीक है। अच्छा, सौ जूल है। आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन भीतर रहते हैं मेटल के सरफेस पे आने के लिए उसको कुछ एनर्जी देना पड़ेगा, तो ठीक है। तो सौ जूल में से आपका दो जूल एनर्जी लग गई इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ निकालने के लिए, मतलब सरफ भीतर से बाहर निकालने में लग गया, ठीक है। ऐसे सोचो तो बाकी जो 98 जूल है वो कहाँ गया? वो 98 जूल काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो ये काइनेटिक एनर्जी में चला गया। काइनेटिक एनर्जी का मतलब मोशनल एनर्जी, मतलब ये इलेक्ट्रॉन चलेगा ऐसे करके। अच्छा, अगर कोई इलेक्ट्रॉन ऐसे करके इधर चलता हुआ आ रहा है, इसको रोकना है तो क्या करोगे आप? कोई नेगेटिव चीज़ लेके आओगे यहाँ पर, ठीक है। वही है नेगेटिव पोटेंशियल के बारे में बात कर रहा है। अच्छा, जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगा उतना ज़्यादा नेगेटिव लगाना पड़ेगा इसको रोकने के लिए, वही तो बोल रहा हूँ ना, नेगेटिव पोटेंशियल। आ रही बात समझ में? अच्छा, इसका मतलब जिस इलेक्ट्रॉन के पास सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी उसको रोकने के लिए उतनी ही ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा, है ना। तो मान लीजिए कि सौ जूल वाला जो एग्जांपल लिया था उसमें दो जूल था, कहाँ निकालने के लिए? इलेक्ट्रॉन को सरफेस पे निकालने के लिए, है कि नहीं। 98 जूल आपका ये हो गया, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी। मान लीजिए आपने एनर्जी जो फॉल कराया है वो लिया आपने 200 जूल, ठीक है, तो वर्क फंक्शन तो उतना ही रहेगा, इलेक्ट्रॉन निकालने में तो जो एनर्जी पहले लग रही थी उतनी ही लगेगी, ठीक है। ये मेटल की प्रॉपर्टी होती है, है ना, कि मेटल अपने सरफेस पे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कितना रजिस्ट कर रहा है, है कि नहीं। तो ये तो दो ही जूल करेगा अभी भी, तो बाकी 198 जूल ये काइनेटिक एनर्जी में चली जाएगी। इसका मतलब इसकी काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी। कब ज़्यादा होगी? जब आप 200 जूल की एनर्जी यहाँ पर फॉल करा रहे हो किसी मेटल सरफेस में, ठीक है। तो ये तो मैंने ऐसी देसी भाषा में बता दिया आपको। एक्चुअल में क्या हो रहा है, एक्चुअल में आपको पता है कि आप फोटोन की एनर्जी कैसे निकालते हो, एच न्यू करके निकालते हो। तो यही मैं 100 जूल 200 जूल बोल रहा था, ठीक है। तो इसका मतलब एच न्यू आपकी एनर्जी है, ये एनर्जी मेटल सरफेस पे फॉल होती है, तो दो जूल आपका लगा था ना, वही दो जूल के लिए मान लो मैंने ऐसे लिखा, ये आपका वर्क फंक्शन, ठीक है, प्लस में काइनेटिक एनर्जी। तो ये इक्वेशन आपको समझ आई ना, ये कैसे इक्वेट किया गया, ठीक है। तो ये आपका पूरा एक इक्वेशन होता है, ठीक है। इसी इक्वेशन को आप थोड़ा और मॉडिफाई करें तो इसको इस तरीके से कर सकते हो, जिसमें आपको पता है कि आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, ये आपका इंसिडेंट फ्रीक्वेंसी है, है कि नहीं। अब ये वाली जो फ्रीक्वेंसी है, ये वाली इस फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा ही होना चाहिए। अगर कम होगा तो सोचो ना काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हो जाएगा, ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता ना। सोचो सोचो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि अगर ये वाली फ्रीक्वेंसी अगर कम होगी किस फ्रीक्वेंसी से, इस फ्रीक्वेंसी से, तो क्या काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव नहीं आएगी? आएगी ना, और काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव तो हो नहीं सकता, ठीक है। इसी वजह से कह रहा हूँ कि ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये वाली फ्रीक्वेंसी you note से, मतलब न्यू नोट से ज़्यादा होनी चाहिए, इसे बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या है? अरे वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिस पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हो सकता है, है ना, मतलब इलेक्ट्रॉन जस्ट इजेक्ट आउट हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो कि ये दोनों बराबर हो जाएंगे तो क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगा, है कि नहीं। अरे बस समझ, इसका मतलब वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन को सरफेस तक ही लेके आ पाएगा। ओके, आपको ये बात भी समझ में आ रही है। अच्छा, ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसको आप क्यू वी से इक्वेट कर सकते हैं। ये क्यू क्या है, चार्ज, कौन सा चार्ज, इलेक्ट्रॉन पे जितना चार्ज है। वी क्या है, जो वोल्टेज अप्लाई करना पड़ेगा, किसको करने के लिए, रोकने के लिए, क्या करने के लिए, रोकने के लिए। तो मतलब kinetic energy should be equal to Q V, ठीक है। अरे ई की जगह माइनस ई भी तो लिख सकते हैं ना, यहाँ पे ई नेगेटिव में रखोगे और नेगेटिव ही आप वोल्टेज लगाओगे तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी अपने आप क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है। अच्छा, अब मैंने आंसर ऐसा क्यों बोला था कि ब्लू कलर की जो मतलब जो ब्लू कलर से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसको रोकने के लिए आपको ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा, वो इसलिए क्योंकि ब्लू कलर की फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होती है। सोचो ना, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी किसकी, जितनी ज़्यादा ये फ्रीक्वेंसी होगी उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी और उतना ही नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा रोकने के लिए। आ रही बात समझ में? तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि ब्लू लाइट की वजह से जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसको रोकने के लिए आपको ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल लगाना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको ये याद नहीं है इन कलर का फ्रीक्वेंसी कैसे है तो आपको ये याद होगा ना विबग्योर, है कि नहीं? विबग्योर क्या रह गया, V I B G Y, हाँ ठीक तो है। इधर से इधर जाते हैं मतलब लेफ्ट से राइट हम लोग ये जा रहे हैं ना, तो यहाँ पे लैम्डा इंक्रीज होता है, और इधर जाते हैं तो फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होती है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वायलेट की है, फिर इंडिगो, फिर ब्लू। तो हमारे पास जो था उसके हिसाब से देखेंगे ना, तो आपके पास ये ब्लू था, ठीक है, ग्रीन था, देन उसके बाद रेड था। तो सबसे ज़्यादा ब्लू की एनर्जी होगी, उसके बाद ग्रीन की एनर्जी होगी, उसके बाद रेड की एनर्जी होगी, एनर्जी के कंटेक्स्ट में बात करें तो, ठीक है ना। ये आपको समझ में आ गई होगी बात। चलो ठीक है, थैंक यू।